chroma पर वीडियो बनाना बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है। कई YouTubers, Teachers chroma पर वीडियो बनाते हैं, बट समस्या क्या है, ये मेरी वीडियो की क्वालिटी ख़राब हो गई, राइट। इसके बहुत सारे रीज़न हैं, इसके एक नहीं कई रीज़न हैं। आज हम बात करेंगे कि chroma की क्वालिटी ख़राब कैसे होती है और कौन सा सॉल्यूशन है, कौन सा stand है जो आपको सही प्राइस में मिल जाएगा और इससे आपकी chroma की क्वालिटी इंप्रूवमेंट हो जाएगी। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको देता हूँ किस रीज़न से chroma की क्वालिटी ख़राब होती है। तो सबसे बड़ा रीज़न है आपके chroma को सही ना लगा होना। जैसे अभी मेरे chroma की बात करूँ तो देखो, थोड़ा जूम आउट करिएगा यहाँ पे, ये chroma मेरा बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिट है, बट कई बार आपके chroma पे सल आते हैं, प्रॉपरली वो सेटल नहीं हो पाता। आपके ऑफिस की लोकेशन, स्टूडियो की लोकेशन या फिर घर की लोकेशन ऐसी नहीं हो पाती कि chroma प्रॉपर तरीके से हैंग हो पाए। इसी के सॉल्यूशन पे हम बात करने वाले हैं। इसके अलावा कई प्रॉब्लम्स छोटी-छोटी आती है जिन्हें हम इस वीडियो के माध्यम से रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आज मैं आपको तीन बैकग्राउंड के बारे में भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। ग्रीन बैकग्राउंड जो कि आप अभी देख चुके हो स्टार्टिंग में, दूसरा हमारा होता है व्हाइट बैकग्राउंड और तीसरा हमारा होता है ब्लैक बैकग्राउंड। तो डिटेल में इस सारी चीज़ों को जानेंगे और अगर आपको मेरे चैनल से वीडियो मिलती है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। चलिए अब शुरू करते हैं और समझते हैं कि कैसे इसका सॉल्यूशन निकाला जाए। और इसका सॉल्यूशन है ये हमारी chroma Kit. हाल ही में मैंने कुछ दिनों पहले इसे अमेजोन से बुलवाया, कई टाइम से मैंने इसको यूज़ किया, उसके बाद ही आज आप तक लेकर आया हूँ। तो चलिए पहले समझते हैं इस किट के साथ में आपको क्या-क्या मिलता है। तो इस किट के साथ में आपको एक प्रॉपर stand मिलता है, उसी के साथ साथ आपको मिलते हैं तीन cloth, green cloth, black cloth और व्हाइट क्लॉथ। ग्रीन क्लॉथ का यूज आप कैसे कर सकते हो, तो ग्रीन क्लॉथ का यूज आप सिंपली कर सकते हो अपने chroma कट करने के लिए। दूसरा क्लॉथ जो है ब्लैक क्लॉथ, तो हाल ही में मैंने कुछ वीडियोस बनाए, इन वीडियोस को आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। इन वीडियोस की मदद से मैंने ब्लैक क्लॉथ को कैसे यूज किया आप देख सकते हैं। सिमिलरली व्हाइट क्लॉथ को भी आप एज अ बैकग्राउंड बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। ऐसे कई वीडियोस में आपको मिल जाएगा जिसमें व्हाइट क्लॉथ को यूज किया जा सकता है, स्पेशली ये प्रोडक्ट शूट के लिए भी, या फिर आपको कोई बुक शूट करना है, किसी भी टाइप का वीडियो बनाना है तो व्हाइट व्हाइट बैकग्राउंड भी अच्छे से वर्क करता है। देखिए अभी आप देखेंगे तो ब्लैक क्लॉथ को मैं इस तरीके से यूज कर रहा हूँ मेरे कुछ टीचर मोटिवेशनल वीडियो को लेके, और ऐसा मैंने बैकग्राउंड सेट करके रखा है। अब मैं आपको क्या करता हूँ, आपको पूरा फास्ट फॉरवर्ड में इसका सेटअप कैसे लगता है वो सेटअप मैं आपको बता देता हूँ। तो रोहित मुझे आपकी हेल्प लगेगी, चलिए अपन पहले इसको इस बैकग्राउंड पे मैं आपको पूरा वो chroma का सेटअप लगा कर देता हूँ। हम डिटेल में बात करेंगे। ये मेक श्योर करूंगा कि अगर आप इस, इस प्रोडक्ट को ले ले या फिर आपके पास कोई भी chroma हो तो उसके बाद इस वीडियो को देखने के बाद में आपका डेफिनेटली chroma प्रॉपर कट होगा।
अभी आप देख रहे होंगे कि इसकी हाइट इतनी है और इसकी विड्थ इतनी है, इसको भी आप और बड़ा कर सकते हो। तो इसके साथ में आपको कुछ ऐसे पाइप्स और दिए जाते हैं। तो देखिए ये पाइप अगर मैं इसको यहाँ पर और ऐड कर सकता हूँ तो मतलब ये हाइट इतनी ऊपर कम से कम 10 फीट की हाइट हो सकती है, इसकी भी 10 फीट तक हाइट जाएगी। और इस पाइप को बीच में लगाने से ये और चौड़ा हो जाएगा। तो मैं आपको फुल साइज पे इसको प्रॉपर सेट करके और दिखा देता हूँ। देखिए इसको लॉक अनलॉक करके आप यहाँ पर बड़ा छोटा कर सकते हैं, इसकी हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। और फाइनली आपको क्या करना है, इसके अंदर ऐसे डालना है, यहाँ पर एक स्टैंड दिया होता है और इस नट बोल्ट की मदद से आप इसको लॉक कर सकते हो। ठीक है, तो ये इस तरीके से एक बार में आपका ये पूरा स्टैंड रेडी हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, तो अब हमें ग्रीन कपड़े को इसके अंदर डालना है। तो देखिए ये काफ़ी बड़ा अच्छा शानदार सा कपड़ा आता है आपके पास में। अब देखिए यहाँ पर ये जो आप देख रहे हो ना, इस, इस chroma key में ये फ़ायदा मिला मुझे कि यहाँ पर ऑलरेडी पाइप को डालने के लिए यहाँ पे मैंने ऑलरेडी नाला डाल रखा हुआ है, क्योंकि मुझे घर में भी लगाना है तो मैं लगा लेता हूँ। बट अगर आप यहाँ पे देखो ना ये ऑप्शन, ये सीधे क्या करता है, यहाँ से आप पाइप को ओपन करो और ये पूरे कपड़े को पाइप में डाल दो, तो आपको कुछ ऐसा हैंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इसके अंदर ये ऑलरेडी आता है। तो देखिए मैं आप क्या करता हूँ, यहाँ पर इस कपड़े को इसके अंदर डाल देता हूँ पाइप के अंदर। chroma key में आपको एक भी सल नहीं होना चाहिए, ये मान के चले, नहीं तो जरा भी सल हुआ तो कलर कॉम्बिनेशन बिगड़ता है और कट करने में प्रॉब्लम आती है। तो आप क्या करो, पहले तो इसको बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ऐसा स्ट्रेच कर लो, इस तरीके से पूरा स्ट्रेच करके आप नट में अटका सकते हो। और उसके बाद में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर देखिए इसके साथ में आपको मिलता है इस टाइप का कुछ एक प्लकर, उसको आप बिल्कुल ऐसे प्लग कर लीजिए ताकि कोई भी सल आपको यहाँ पर chroma नहीं दिखेगा। तो चलिए हम लोग इसको प्रॉपरली एकदम फिट कर देते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर हमारा बैकग्राउंड सही तरीके से प्रॉपरली फिट हो चुका है, कहीं पर कोई सल नहीं है। मैं इजीली हाथ का मूवमेंट करूँ या हाइट तक मूवमेंट करूँ, प्रॉपरली सही तरीके से chroma कटेगा। अब यहाँ पर ड्यूरिंग रिकॉर्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आने की कोई भी गुंजाइश मुझे यहाँ पर नहीं दिख रही है, प्रॉपरली सही तरीके से chroma कट होगा। अब देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो जैसे मेरा chroma यहाँ पर है, तो बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं, chroma key जब होती है तो जस्ट chroma के पास में खड़े होते हैं। अब जब आप chroma के पास में खड़े होते हो तो chroma का रिफ्लेक्शन ग्रीन आपके यहाँ पर भी आता है, आपके बालों पर भी आता है। तो आपको क्या करना है, chroma से थोड़ा डिस्टेंस क्रिएट करते हुए आगे खड़े होना है और आपके कैमरे को थोड़ा पीछे ले जाना है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा chroma के आप पास में नहीं खड़े हो, ठीक है। दूसरा, आप chroma पे शूट करते समय डार्क कलर के कपड़े पहने, लाइट कलर के कपड़े से chroma कट करने में भी बहुत दिक्कतें आएगी। देखिए, अब अगर हम बात करें लाइटिंग की, तो मैंने जितना समझा है मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि लाइटिंग में हमेशा chroma पर भी थोड़ी लाइट देता हूँ, क्योंकि chroma में प्रॉपर लाइट जानी चाहिए। तो मैंने क्या किया, ऊपर से दो लाइट chroma की तरफ से यहाँ पर डाल दी है पैनल के थ्रू, राइट। अगर आपके पास में पैनल नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर साइड में chroma पर दो लाइट ट्यूबलाइट साइड से रिफ्लेक्ट करा सकते हैं। दूसरा, जो आप डिस्टेंस में आगे खड़े रहेंगे तो आपके ऊपर भी लाइट चाहिए, तो मेरे पास में ऊपर, ऊपर से एक लाइट आ रही है, या फिर, या फिर ऊपर से लाइट नहीं ला पा रहे हो आप, तो आप क्या कर सकते हो, इस साइड थोड़ा सा मूवमेंट करेंगे, यहाँ पर हमने एक लाइट लगा रखी है, पोर्ट्रा लाइट लगा रखी है। तो आपके पास में पोर्ट्रा लाइट नहीं हो तो कोई बात नहीं, ये मार्केट में ये लाइट भी अवेलेबल है, इसकी लिंक भी मैं आपको मैं दे दूंगा। नहीं तो आप क्या कर सकते हो, आप सिंपली LED लाइट ले सकते हो या ट्यूबलाइट ले सकते हो। तो आपको फेस पे लाइट चाहिए, देखिए इस टाइप की LED लाइट भी आप लगवा सकते हो। तो इन, इन, इन तीन टाइप की Lights की लिंक भी मैं आपको दे दूंगा। तो ये लाइट अगर आप सामने से दोगे तो आपके फेस पे अच्छी लाइट आएगी, लाइट अच्छा ग्लो करेगी। और सिमिलरली सेकंड दोनों साइड पे मैंने लाइट लगा रखी है, तो आप ये मान के चले आपको चार लाइट का इन्वॉल्वमेंट होगा, दो लाइट ये होगी जो chroma के लिए होगी और दो लाइट वो होगी जो आपके फेस के लिए लाइट होगी, ठीक है। तो ये लाइटिंग का हमें स्पेशल तौर पे ध्यान रखना है। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो हमें एक चीज का ध्यान बहुत अच्छे से रखना है, जो कि हमारे कंटेंट का। तो जब भी आप chroma पर वीडियो बनाओ, मेरा अक्सर देखना हुआ है कि जो chroma पर वीडियो बनते हैं वो सिंपल एक बैकग्राउंड पे बनते हैं और बोरिंग से बन जाते हैं। तो chroma पर वीडियो बनाने के लिए आपको स्टोरी में बांधना आना चाहिए, चाहे आप जो भी पढ़ा रहे हो, जो भी कर रहे हो, तो एलिमेंट्स चलते रहे, कुछ ना कुछ मोशन होते रहे। सिर्फ chroma पे आगे खड़े होकर वीडियो मत बनाइए, कुछ एलिमेंट्स डालिए, कुछ पीछे ग्राफिक्स डालिए, तभी जाकर वीडियो इंटरेस्टिंग बनेगा। क्योंकि chroma का वीडियो एडिट करने में मेहनत भी लगती है, हर बार आपको बैकग्राउंड चेंज करना है, हर बार आपको इस तरीके का इन्वेस्टमेंट भी करोगे, तो पहले बेसिक लेवल की एडिटिंग भी आपको सीखनी है, इसके बाद ही तो अपने कोर्स को लॉन्च कर पाएंगे। तो अगर अभी तक आपने कोर्स लॉन्च करने की नहीं सोची है या फिर आप अभी तक ऑनलाइन बिजनेस में इन्वॉल्व नहीं हुए हो, तो ये सही समय है। हम आपको बनाकर देंगे हमारी कंपनी से एप्लीकेशन। तो अगर आप अपना खुद का एप्लीकेशन, कस्टमाइज एप्लीकेशन और रेडी टू यूज एप्लीकेशन बनवाना चाहते हैं तो इस नंबर पर हमें कॉल करिए। इसके अलावा मैंने जिन भी प्रोडक्ट की बात इस वीडियो में करी है वो सारी प्रोडक्ट की लिंक्स आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाकर वहां से बाय कर सकते हैं। तो प्लीज़ अगर इस वीडियो से आपको वैल्यू मिल रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, कमेंट करके बताइए अगर आपका कोई सुझाव हो या फिर आपको किसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन हमसे चाहिए। मैं आकाश साहूकार खुद उस पर आपको रिप्लाई कर कर सारी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा। Thank you so much for watching.